बिहार में क्रोणा वैरस की दूसरी लहर का कहर काफी कम हो गया है क्रोणा संक्रमन की चेन तूटने के बाद सुबे में सरकार ने 6 अगस्त के लिए अनलॉक चार का एलान कर दिया है राज के मुख्य मंतरी निटीश कुमार के अधिक्षता में आज प्रदेश में अनलॉक चार को लेकर के उचिस्तर ये बैठक हुई जिसके बाद ये ने लिया गया है कि सभी सरकारी और गैर सरकारी कारियाले को समान रूप से खोला जाएगा इसमें टीका ले चुके लोगों को ही प्रवेश दिया जाएगा वो ही सीम नतीश कुमान ने ट्वीट कर लिखा है कि विश्रोवेदाले सभी कॉलिज तकनिकी शिक्षन संस्थान, सरकारी प्रशिक्षन संस्थान, ग्यारवी और बारवी तक के विद्याले 50% चात्रों की उपस्तिती के साथ खुलेंगे वो ही रेस्ट्रेटर खाने के दुकानों का भी संचालन 50% बैठने की शमता के साथ हो सकेगा लेकिन अभी भी साबधानी की जरुत है आपको बता दे कि बिहार में अनलॉक चार के नए नियम कानून अगले एक महीने के लिए लागू रहेंगे मालूम हो कि अनलॉक के दौरान भी क्रोणा संक्रामन में निरंतर गिडावट आई है पर अब भी राज्च में 100 सदिक नए मामले प्रति दिन मिल रहे हैं